सेवा जोहर सगजन तो चलिए सगजन आज लेके आया हूँ आचार्य मोती रवयन कंगाली द्वारे लिखित गुंडि गरंत सहित और इतिहास के बारे में जनकरी उनकी सभी पुस्तक के यहां उपलब्द है मतलब यहीं कि उनकी जनकरी यहां उपलब्द है उसके बाद आप कहीं भी हमारे समाज के जब कार्यकरम होता है वहाँ पे जाईए और उस नाम से वो पुस्तक खरीद लीजिए क्योंकि अभी आनलाइन में यह सब चीज अवेलेब नहीं है पहला है गोंडी लंक पुंदान दूसरा है गोंडी वारी का पुर्व इतिहास गोंडी नित्यांचा पुर्व इतिहास मतलब गोंडी जो नित्य है उसका पुर्व इतिहास कोया भीडिता गोंड सगबीडार कुमारा भिमाल पेंता सार उसके बाद छठवा है गों गुंडी वैकरन, आठवा है गुंडी करियाट, और नौवा है कोया पुनेमता सार, दसवा है गुंडवाना गर दर्शन, ग्यारवा है गुंडवाना कोट दर्शन, बारवा है गुंडवाना का सांस्कृतिक इतिहास, तेरा नंबर का है गुंडी पुनेम दर्शन, 14 गोंडी सलोक 15 मुन्डारा हीरो गंगा 16 तापी नदी का पौरानिक गाथा 18 गोंडी लिपी परीचाय 17 है सगजन गोंडी लिपी परीचाय 18 है गोंडो का मूल निवास इस्थाल परीचाय 19 वा है सेंध्वी लिपी का गोंडी में उद्वाचन 20 वा है 20 नंबर का है कुराडी गड़ की तिलका दाई 21 डोंगार गड़ की बमलाई दाई 22 गोनवाना जीव जगत की उद्पत्ती 23 वरीहत हिंदी गोंडी सब्दकोस 24 चांदा गड़ की महाकाली कली कंकाली 25 बस्तार की दंतेवाडिन वेंदाई दंतेश्वरी और अन्तीम जो है मराठी गोंडी सब्दकोस सगाजन 26 नंबर में तो हमारे सगाजन तक इसको पहुँचाने की सेवा कीजिए सगाजन जितना हो सके सेयर कीजिए की जिनको भी जो जानना है बमलाई के बारे में जानना है की दंतेवाडिन दाई के बारे में जानना है तो उनको सेयर कीजिए सगाजन सादर सेवा जोहार